कनागत इसपेशल ठाली बनाने के लिए हमने यहाँ पर न प्याज न रेसुन न हींक इस्तेमाल करा है तो चलिए सुरू करते हैं इसको बनाना थोड़ा सा नमक केट करेंघे जिस्टे की तमाटर ज़ल्दी से सॉप्ट हो जाएं ढखकन को ढखकर रख देंगे 2 मिनट के लिए दो मिनट बाद आप से देख सकते हैं समाटर मारे सौप रूच घुके हैं आदा चमज हम इसमें लाल मिच का पौडर डालेंगे 2030 सब्क्राइब 2 सबिर्च 59 इसमे में अब नर 시बकन का इसमेरी यादमच का पौडर और दो से तीन कप हम इसमें डालेंगे पानी और धकर रख देते हैं चार सीटी ले लेंगे चार सीटी लेने के बाद जो हैं सब्जी अच्छे से पक चुकी है थोड़े से बचाई थे हमने टमाटर बोबीस में एड़ कर दिये हैं गरम मसाला एड़ करा है और दनिया की पत्त चाहिए मजह्ति नाशा में बर encant стран गप जराया भी का मैं जर्डी हपीरा एड़ क्वार्व डाल है तो सारे यहां पर 500 ग्रम कद्वृ द्यार मोल कर दिया है अब पी लाख रख दिया है मिस्तप मैं दूब कर सकते हैं और अधर चमच हाम छहम इसमें डाल सी आप युं अधर रख देते हैं 5 मिनट के लिए मीडियम आज पर तो 5 मिनट हो गए हैं अभी जो कद्दू है वो अच्छे से कुक नहीं हुआ है तो थोड़ा सा पानी और एट करेंगे थोड़ा सा पानी एट करा डग कर रख दिया दो मिनट के लिए तो यहां पर आप देख सकते हैं कद्दू की सब्जी एक्दम खुप हो चुकी है आदा चमच पाउड़ो डालेंगे आदा चमच गर्मशलण डालेंगे और थोड़ी सी दनियां की पत्ती हम डालेंगे और अच्छे सेसी मेक्स कर देते हैं आप देख सकते हैं कड्दो की सबजी बनकर तयार है तो ये ऐ बावल में इसको सरक लेते हैं इसको भी हम साइड में रख देते हैं तो अब हम बनाएंगे दधी का खीरे का राइता तो हम ने 500 ग्राम दधी लिया है और हमने छोटे पीसेज में खीरे को काट लिया है वो हमने है आपका लगाएंगे तो हमने यहां पर जीरा और तेल का तड़का लगाया है पकाये इसमें आदा चम्बच लाल मिर्ची का पौडर और अधा चम्मच हमने जीरा पौडर डाला है थोड़ा सा दनिया पत्ती डाला है अच्छे से मिक्स कर देते हैं तो रायता भी बनकर तैय के लिए चावल अच्छे से भीग गयते हैं तो वो हमने इसमें एड़ कर दिया हैं अब हम इसमें कुछ ड्राइफ फूट्स एड़ करेंगे तो जैसे कि काजू बादाम मखाने गिसा हुआ गोला और दो इलाइची का पाउडर डला है इसके बाद हम इसमें 250 ग्राम चीन ही ए ड्राइची के करेब हमीसमें बादा नमक टील ड़ेंगे और थोड़ा फर फिर से राणगे तो हमने सबसे तो हमकर के वह चाजों को रखेंगे सबस्मर हम आहरे तो थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाएंगे और अच्छा 1 डोव लगा कर तयार करेंगे तो अब हमने पूरी कड़ो लगा कर भी तयार कर दिया है एक पैन में हम दो चम्मच वाय लेंगे एक चम्मच जीरा डालेंगे पिसा हुआ एक चमव दनिया पौटर डालेंगे आदा चमव Memorial चलिवर्णी माँच करेंगे और अचिय तरह से इसको sk Lefty मसालो को पूर बूंकर हम इसपें मौंग डाल देंगे अब हरी मिर्च आली है मादा चमव मिर्च दाली है आदा चमव माख चलाल मिर्चका पौडर जाल को अच्छे से भूंद में निकल लेते हैं झालचे निनरी ऑ में कर लेंगे चोटी झ्पर परकते हैं कि न्युदुदुदि के सब 5 ऌफ बन कर दियार के दुद्व तो यहां पर आप देख सकते हैं कचोड़ी अच्छे से सिख चुकी हैं अब ऐसे ही पूडिया बना कर तैयार करेंगे तो जब तक हम खाली लगा कर तैयार कर लेते हैं कि अब यहां पर पूड़ी लगा दी है तो आई होब कि आपको यह रेश्पी पसंदा योगी रेश्पी पसंदा यह वीडियो को लाइक करें चैनल को